इजराइल की दोस्ती दुश्मनी, अमेरिका से दोस्ती और turkey से बढ़ती तलखी, आज इसी को समझने की कोशिश करेंगे। News18 के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। अमेरिका या कहा जाए तो ऐसा चौधरी जिसे हर फटे में टांग अड़ाने की आदत है। अब अमेरिका का ताजा फैसला है कि वो इजराइल को और मदद करेगा। अमेरिकी रक्षा विभाग पेंटागन ने कहा है कि ईरान और उसके सहयोगियों के हमले से इजराइल की रक्षा के लिए अमेरिका मध्य पूर्व में अतिरिक्त जंगी बेड़े और लड़ाकू विमानों को तैनात करेगा। ईरान में हमास के शीर्ष नेता ismail haniyeh और लेबनान में hezbollah के कमांडर के मारे जाने के बाद तनाव बढ़ा हुआ है। यहां तक कि पेंटागन का यह भी कहना है कि मिसाइल डिफेंस फोर्सेस को तैयार रखा गया है। ismail haniyeh की हत्या के बाद ईरान के सुप्रीम नेता अयातुल्लाह खामनेई ने इजराइल को सबक सिखाने की कसम खाई थी। तीन दिन का राष्ट्रीय शोक तक घोषित किया गया था। ईरान और Gaza ने हनिया की हत्या का जिम्मेदार इजराइल को ठहराया है। अब वापस अमेरिका के रिश्ते पर आते हैं। अप्रैल में ही ईरान के इजराइल पर ड्रोन हमले के बाद भी अमेरिका ने तैनाती को बढ़ा दिया था। इसके बाद इजराइल ने करीब 300 ड्रोन्स को नेस्तनाबूद भी कर दिया था। इतना ही नहीं, इससे पहले 1 अगस्त को वॉशिंगटन पोस्ट के हवाले से खबर मिली कि अमेरिका ने मिडिल ईस्ट में 12 नए युद्धपोत तैनात किए हैं। राष्ट्रपति बाइडन ने benjamin netanyahu से फोन पर चर्चा भी की। बाइडन ने इजराइल की रक्षा करने का वादा निभाया। दोनों नेताओं ने मिडिल ईस्ट में अमेरिका के हथियारों और डिफेंस वेपन्स की संख्या बढ़ाने पर भी विस्तार से बातचीत की। राइटर्स के मुताबिक अमेरिका के रक्षा मंत्री ने इलाके में पहले से तैनात यूएसएस थियोडोर रूजवेल्ट कैरियर की जगह USS Abraham Lincoln aircraft carrier तैनात करने का आदेश दिया। पेंटागन से मिली जानकारी के मुताबिक इससे पहले तक अमेरिका के दो navy destroyers USS Roosevelt, USS Bulkeley, USS Wasp और यूएसएस न्यूयॉर्क जैसे कैरियर्स पहले से मौजूद हैं। यूएसएस वास्प और न्यूयॉर्क को तनाव बढ़ने की स्थिति में इलाके से अमेरिकी सैनिकों को तुरंत वापस लाने के लिए तैनात किया गया है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक 155 मिलीमीटर के बावन हजार दो सौ उनतीस M seven ninety five artillery shells, howitzer तोपों के 30,000 गोले, 320 मिलियन डॉलर के डम बम जिन्हें जीपीएस लगाकर सटीक हमला किया जाता है, वो पहले ही ऑलरेडी दिए जा चुके हैं इजराइल को। इसके अलावा air defence system, tank, Hellfire missile, कंधे पर रखकर चलाए जाने वाले रॉकेट भी भेजे गए हैं। अब सवाल ये कि यह रिश्ता क्या कहलाता है। सिर्फ अपने स्वार्थ का ख्याल रखने वाला अमेरिका इजराइल का इतना जिगरी क्यों बना हुआ है, इसका एक लंबा चौड़ा इतिहास है। हमास के हमले के चंद दिन बाद ही अमेरिकी राष्ट्रपति joe biden तेल अवीव पहुंचे और हमास को शैतान बता दिया। इसके बाद नवंबर में अमेरिकी संसद ने इजराइल के लिए 14.5 अरब डॉलर की सैन्य सहायता मंजूर की। लेकिन दोस्ती का इतिहास और पुराना है। अमेरिकी राष्ट्रपति हेनरी ट्रूमैन पहले राजनेता थे जिन्होंने सबसे पहले इजराइल को मान्यता दी। 1948 में इजराइल के अस्तित्व के ऐलान के महज 10 मिनट, तकरीबन 10 मिनट के भीतर उसे अमेरिका की मान्यता मिल गई, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कमजोर होती यूरोपीय ताकतों के दौर में अमेरिका अरब जगत में सत्ता का संघर्ष का एक बड़ा बिचौलिया बनकर उभरा था और तेल रिजर्व के साथ-साथ अरब देशों को नियंत्रित करने के लिए, काबू करने के लिए उसे इजराइल की जमीन की जरूरत थी। हालांकि इस दोस्ती में दरार भी आई। जब स्वेज नहर को लेकर विवाद उठा तो अमेरिकी राष्ट्रपति ने इजराइल को धमकी दी कि उसने कब्जा किए गए इलाकों को खाली नहीं किया तो उसकी मदद रोक दी जाएगी। एक बार 1960 के आसपास भी कैनेडी के राष्ट्रपति रहते हुए इजराइल पर अमेरिका की नाराजगी थी। अब बात का रुख दूसरे दोस्त की तरफ मोड़ेंगे, दोस्त या दुश्मन कह लीजिए, turkey या कहें तुर्कीये की तरफ। दोस्ती भी दुश्मनी भी, बताना भी नहीं आता, छिपाना भी नहीं आता। कुछ इसी तरह के रिश्ते हैं इजराइल और turkey के, लेकिन ज्यादातर में विवादों का केंद्र रहा है फलस्तीन। ताजा मामला ismail haniyeh की तेहरान में मौत के बाद turkey के शोक का है। turkey ने तेल अवीव में अपने दूतावास पर राष्ट्रीय झंडा झुका दिया। इसके बाद इजराइल के विदेश मंत्री काट्ज ने तुर्की के उपराजदूत को बुलाकर खरी खोटी सुनाई, यहां तक कह दिया कि शोक मनाना है तो अपने देश वापस लौट जाओ। विदेश मंत्री काट्ज यहां तक बोल गए कि अगर शोक मनाना चाहते हो तो turkey जाना चाहिए, अपने मालिक और turkey के राष्ट्रपति recep tayyip erdoğan के साथ शोक मनाना चाहिए, जो आतंकी संगठन हमास को गले लगाता है, उसकी हत्या और आतंक के कृत्यों का समर्थन करता है। अब पिक्चर के नए किरदार हैं अर्दोआन, जिनके समय के साथ बयान बदलते रहे। वैसे turkey और इजराइल में उन्नीस सौ उनचास से राजनयिक संबंध हैं। turkey इजराइल को मान्यता देने वाला पहला मुस्लिम बहुल देश था, लेकिन जब यूएई, मोरक्को, बहरीन और सूडान ने अब्राहम अकॉर्ड्स के जरिए इजराइल को मान्यता दी तो turkey ने इसका विरोध कर दिया था। 2005 में अर्दोआन कारोबारियों के एक बड़े समूह के साथ दौरा करने पहुंचे थे इजराइल का और ईरान के परमाणु कार्यक्रम पर चिंता जताकर आए थे। 2010 में इजरायली कमांडो ने turkey के पोत में घुसकर 10 लोगों को मार दिया, तब रिश्ते बिगड़े थे। 2014 में Gaza संघर्ष में 2300 से ज्यादा फलस्तीनियों की जान चली गई। उस समय अर्दोआन ने क्या कहा था, बहुत ध्यान से सुनिए। इजरायली हिटलर को कोसते हैं, लेकिन इस आतंकवादी देश ने Gaza में अपनी कार्रवाई से हिटलर के अत्याचारों को पीछे छोड़ दिया।
इसके अलावा 2018 में फिर अर्दोआन ने अमेरिका के अपने दूतावास को यरूशलेम ले जाने और इजराइल के हमले में दर्जनों फलस्तीनियों की मौत को लेकर बयान दिया। 2020 के बाद से turkey ने इजराइल समेत आसपास के दूसरे देशों से संबंध सुधारने की कोशिश की, लेकिन अब फिर से रिश्तों में तल्खी बढ़ रही है। मार्के की बात यह भी जान लीजिए कि turkey और इजराइल के बीच संबंध भले ही उतार चढ़ाव वाले रहे हों, लेकिन कारोबार एकदम टनाटन है। turkey इजराइल का पांचवा बड़ा व्यापारिक सहयोगी रहा है। 2023 में दोनों के बीच 6.2 बिलियन डॉलर का कारोबार यानी धंधा हुआ है। खैर, ये तो अमेरिका और turkey से इजराइल के रिश्ते हैं, जो आगे किस तरफ जाएंगे कहना मुश्किल है। सच्चाई सिर्फ एक है कि नेता जबान से लड़ रहे हैं और जमीन पर बह रहा है सैनिकों और आम लोगों का खून। फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन जो भी आपका रिएक्शन हो, अच्छा हो, आलोचना हो, समीक्षा हो, वो हमें बताएं। क्या कुछ आप देखना चाहते हैं वो भी कमेंट के जरिए साझा करें। नमस्कार।